सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज हम NCERT class twelfth integration exercise 7.6 की बात कर रहे थे। इसके पहले वीडियो दो बनाए हमने, 1 टू 8, 9 टू 16, दो वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं। आज 17 नंबर क्वेश्चन से इसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। <clears throat> देखिए, इंटीग्रल की खासियत ये होती है कि इंटीग्रल में रूल्स तो होते हैं, लेकिन रूल डिफरेंशिएशन जैसे नहीं होते हैं कि आपने बस उठाया और <laughs> स्टार्ट कर दिया, चल दिया। नहीं, आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि इंटीग्रेबल कैसे होगा ये। देखिए, सिंपल सी बात है कि ये फिलहाल तो इंटीग्रल नहीं हो सकता है ना। तो इसमें हम क्या करेंगे, ये जो x upon one plus x का होल स्क्वायर है ना, इसको ब्रेक करना पड़ेगा। तो इसको ब्रेक करने के दो तरीके हैं, या तो मैं इसको पार्शियल फ्रैक्शन से ब्रेक कर दूं, जिसको कि आंशिक भिन्न कहते हैं, है ना, और एक आइडिया से कर दूं। तो आइडिया मैं लगाता हूं, अगर आइडिया नहीं लगेगा तो मजबूरी है। देखिए, आइडिया ये है कि नीचे है वन प्लस एक्स या एक्स प्लस वन, जो भी आप कहें। <clears throat> मेरी राइटिंग थोड़ा गंदी है और तो लेकिन साफ साफ लिखता हूँ। तो अगर मैं ऊपर x प्लस वन कर दूं तो नीचे का x प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, ये मुझे दिख रहा है। तो मैंने कहा ठीक है, मैं इसको x प्लस वन करता हूँ। तो आपने कहा कोई आपके घर की खेती तो है नहीं, साहब प्लस वन कर दीजिए तो कोई दिक्कत नहीं, माइनस वन कर दो चलेगा। अब इसको जो अलग अलग किया तो मैंने क्या किया, इस x प्लस वन को इसके नीचे कर दिया और ये x प्लस वन अलग कर दिया, इसको अलग कर दिया, ठीक है। अब ई टू पावर एक्स कहेगा भैया आप अपना सही हो रहे थे, हम बाहर लिखे हैं, फिलहाल बैठे हैं, जब कंप्लीट हो जाना तो बताना हम। इस ई टू पावर एक्स को हमने अलग कर दिया, ठीक है। अब देखिए, इसको जब हम इसको ब्रेक करेंगे तो ये आएगा one upon x plus one. अब ये ई टू पावर एक्स को साथ ले आओ, डी एक्स को अलग कर दो, minus e to power x upon one plus x का होल स्क्वायर डी एक्स अलग कर दो। अब देखो यहाँ भी प्रोडक्ट रूल दिख रहा है और यहाँ भी प्रोडक्ट रूल दिख रहा है। हमने एक चीज़ बताई थी कि अगर प्रोडक्ट रूल दिख रहा है दो जगह तो वैसे दोनों में अप्लाई हम कर देंगे प्रोडक्ट रूल, लेकिन अगर एक में प्रोडक्ट रूल लगाने से उससे कुछ ऐसा आ जाता है कि दूसरा वाला कैंसिल हो जाए, तो हमने कहा था इन दोनों में से एक में आईलेट लगेगा। अब या तो दिमाग लगाइए आईलेट कहाँ अप्लाई होगा। देखो अगर आईलेट की हम बात करें, आईलेट, आईलेट का मतलब होता है जब क्वेश्चन ना आए तो लेट जाओ और सो जाओ, वो आईलेट नहीं है। ये exponential, trigonometrical, algebraic, logarithm, inverse. देखो ये है एक्सपोनेंशियल यानी ये, तो ये है एल्जेब्रिक, इसको फर्स्ट मानना पड़ेगा, यानी one upon x plus one को फर्स्ट मानना पड़ेगा, और जिसको फर्स्ट मानते हैं उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। अब आपको दिमाग ये लगाना है कि इसका डिफ्रेंशिएशन इस इधर प्रेजेंट है या इसका डिफ्रेंशिएशन इधर प्रेजेंट है। तो one upon x plus one का डिफ्रेंशिएशन आप जानते हैं minus one upon x plus one का होल स्क्वायर होता है, जो कि यहाँ प्रेजेंट है। तो इसका मतलब हम इसमें आईलेट लगाएंगे। तो क्या फॉर्मूला होता है, फर्स्ट फंक्शन यानी one upon x plus one into integral of second function minus d by d x of one upon x plus one को लिख सकते हैं एक्स प्लस वन का inverse into integral of second function, और जो भी रिजल्ट आएगा ये पूरा इसका हम होल integration कर देंगे। ठीक है, ये हमने इसमें आईलेट लगा दिया। कैसे लगाया? अब आप कहेंगे आपको तो मालूम था, अब आप दाढ़ी सफ़ेद हो गई इतना, अभी तो क्वेश्चन आपको आते ही है ना। अरे वो एक अलग की बात है। हमने ये देखा कि ये एल्जेब्रिक फंक्शन है, ये बीजगणितीय फंक्शन है। देखो जो आप हिंदी मीडियम के बच्चे हैं उनको भी आईलेट ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक। उतनी हिंदी आप <clears throat> अंग्रेजी सीख लीजिए जितनी यूज़ के लिए होगी, आप प्योर हिंदी से काम चलेगा नहीं। तो हम जानते हैं one upon x plus one का डिफ्रेंसिएशन करने पर ये आता है, इसलिए हमने इसको आईलेट माना। अच्छा, ये भाई साहब को ऐसे लिखा रहने दो, minus e to power x upon x plus one का होल स्क्वायर डी एक्स। ठीक है, राइटिंग गंदी होने की वजह से जगह बहुत हमको लेनी पड़ती है जिससे कि साफ साफ आ जाए। तो ये तो पहला, आगे देखिए पढ़ते हैं। देखिए इसको जब आप करेंगे तो आएगा one upon x plus one e to power x का integral e to power x minus, इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, minus one upon x plus one का होल स्क्वायर। अब इतना आपको आना चाहिए। इसका इंटीग्रल क्या होगा, ई टू पावर एक्स। और जब ये पूरा वैल्यू आ गई, इसकी पूरा वैल्यू नहीं आ गई, पूरी वैल्यू आ गई, तो इसको हमने इंटीग्रेट कर दिया और ये एज इट इज़ लिखा हुआ है, तो ये एज इट इज़ हमने लिख दिया minus integral of e to power x upon x plus one का होल स्क्वायर डी एक्स। अब आप सोच रहे हैं कि अकल से पैदल मास्टर है, ये गले में क्यों डाले, तो यहाँ लगाना पड़ता है। एक्चुअली में यहाँ पर काफ़ी प्रेशर पड़ता है लगातार लगाने से, ऑनलाइन क्लासेस लो, ये लो, वो लो, इसलिए हम इसको गले में टांग लिए, ठीक है। अब देखो इसको ध्यान से समझिएगा, e to power x upon x plus one minus, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, इंटीग्रल ये आ गया e to power x upon x plus one का होल स्क्वायर डी एक्स, और ये पहले से लिखा है integral e to power x upon x plus one का होल स्क्वायर, और एक कांस्टेंट प्लस कर देते हैं, कैंसिल हो जाएगा। तो ये क्या वैल्यू आ गई, e to power x upon x plus one plus c, this is your answer. ठीक है, ये नीचे का पार्ट दोबारा मत नोट कर लेना क्योंकि ये पहले वाले का पार्ट है। ठीक है, तो ये आपका आंसर हुआ। ठीक है, तो यहाँ पर आईलेट में दिमाग लगाना पड़ेगा थोड़ा बहुत। हम चाहते कि जो आपका x upon x plus one का होल स्क्वायर है, इसको आंशिक भिन्न से a upon x plus one plus b upon x plus one का होल स्क्वायर करके लगा सकते थे। रूल आपको बताया गया है। अगर पार्शियल फ्रैक्शन नहीं आता है तो पार्शियल फ्रैक्शन चूंकि सिलेबस में नहीं है पार्शियल फ्रैक्शन, इसमें यूज़ किया गया है, तो इसका वीडियो ऑलरेडी हमने इंटीग्रल में ही अपलोड किया हुआ है। इसकी जो आपकी जो वीडियोस पढ़े हैं उसमें इंटीग्रल है, और नहीं तो मैं इसमें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख लीजिएगा। लेकिन ये अप्लाई बाद में करना, अगर बाई आइडिया से मिला तो अच्छी बात है। तो this is question number 17। Okay, eighteenth question कह रहा है कि integral e to power x in bracket one plus sine x upon one plus cos x. अब आप कहेंगे भाई इसका मेथड क्या होगा? देखिए हमको नहीं मालूम। बोले आपको तो मालूम है। हाँ हमको मालूम है। देखिए एक बात ध्यान रखिएगा, अब वो आईलेट लगेगा क्या लगेगा बात की बात है। हमेशा एक बात ध्यान रखिए, हमेशा इसको आप गांठ मान लीजिए कि अगर वन के साथ कॉज एक्स आता है तो कॉज एक्स का सबसे बड़ा दुश्मन वन है, वन को कैंसिल करेगा मतलब करेगा, ठीक है। यानी कि हम क्या करेंगे, कॉज एक्स का वो फॉर्मूला लगा देंगे जो वन को कैंसिल कर दे, ठीक है। तो आपके पास कॉज टू एक्स के फार्मूले दो बताए गए, एक बताया गया two cos square x minus one और एक one minus two sine square x, ये आपने पढ़ा है ना। जब ये टू एक्स था तो एंगल यहाँ पर हाफ हो गया है, टू एक्स से एक्स हो गया है, और अगर यहाँ एक्स होगा तो यहाँ एक्स बाई टू हो जाएगा। तो इन दो फार्मूले में से एक फार्मूला वो यहाँ फिट करेंगे जो वन को कैंसिल कर दे। तो देखिए मैं बात केवल डिनोमिनेटर की करूंगा, तो वन प्लस कॉज एक्स को क्या लिखेंगे, two cos square x by two minus one. Aim क्या है, एम है वन को कैंसिल करना, कैंसिल हो गया वन। अब चूंकि यहाँ एंगल एक्स बाई टू है तो साइन एक्स को भी उसी बिरादर में ब्रेक कर दो। तो साइन टू एक्स का भी हमने फॉर्मूला पढ़ा है, साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या है पढ़ा है हमने, two sine x into cos x. जो यहाँ एंगल है वहाँ उसको हाफ कर दिया गया है, और जब एक्स हो जाएगा तो यहाँ एक्स बाई टू आएगा। तो यहाँ भी हमने क्या लिखा, one plus two sine x by two into cos x by two. ये साइन को ब्रेक करना हमारी मजबूरी नहीं थी, ये जरूरी इसलिए था कि सेम बिरादरी में उसको ब्रेक करने की वजह से हमने ब्रेक किया है, जिससे कि वो एक जैसा दिखे, है ना। और वन को हमेशा ध्यान रखिए कि one is the enemy of cos, cos का सबसे बड़ा दुश्मन वन है, तो ये वन वन भाई साहब तो हो गए कैंसिल, है ना। अब इसको अलग अलग करते हैं। ई टू पावर एक्स बेचारा किनारे बैठा हुआ है, वो कह रहा है आप लोग निपट लो, जब निपट लेना, जब मेरा काम आए तो बताना, अभी काम नहीं आया इसका। देखो इसको अलग अलग कर दो, वन के नीचे अलग कर दो, two cos square x by two और plus two sine x by two into cos x by two upon cos square x by two d x, है ना। हमने अलग अलग कर दिया। थोड़ा दिमाग लगाइए, ये कॉस स्क्वायर जब ऊपर जाएगा तो सेक में कन्वर्ट हो जाएगा, तो this will become sec square x by two upon two plus two अच्छा यहाँ भी तो टू है ना, यहाँ भी तो टू है, टू टू कैंसिल हो गया, काम खत्म टू का। देखो साइन अपान कॉस टेन होता है, दो कॉस है ना नीचे, और एक कॉस से एक कॉस कट जाएगा, एक कॉस से एक कॉस कट गया, और sine upon cos tan x by two होगा। अब ई टू पावर एक्स को अंदर ले जाओ तो ये आ जाएगा e to power x into sec square x by two d x by two, यहाँ लिखा हुआ है, plus e to power x into tan x by two d x. अब यहाँ पर गाड़ी थोड़ा सा पटरी पे आई है, ठीक है। अभी तो हम इसको एक तरीके से इंटीग्रेबल कर रहे हैं, है ना। अब ये इंटीग्रेबल हुआ, ये दिख रहा होगा पूरा, ये थोड़ा सा नीचे कैमरा कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इन दोनों में से एक में आईलेट लगाना है। आईलेट के हिसाब से, आईलेट के हिसाब से ये एक्सपोनेंशियल ट्रिग्नोमेट्रिकल, ट्रिग्नोमेट्रिकल को फर्स्ट मानना है। अब ये देखना पड़ेगा किस ट्रिग्नोमेट्रिकल का डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है। देखो अगर मैं टेन का डिफरेंशिएशन करता हूं तो सेक स्क्वायर आता है, तो इसका मतलब इसका डिफरेंशिएशन यहां पर प्रेजेंट है, सेक स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टेन नहीं होता है। तो नहीं, आईलेट कहां पर लगाना पड़ेगा हमको, यहां पर आईलेट लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये दिमाग लगाना पड़ेगा कि इसमें आईलेट लगाएं और इनको फिलहाल छोड़ दो कि आप आराम करिए, हम वहां पर आईलेट लगाते हैं, ठीक है। तो अप्लाई करते हैं आईलेट हम, देखिए ध्यान से, तो इसको तो हम छेड़ेंगे नहीं, तो ये क्या आ जाएगा e to power x into sec square x by two by two d x अलग कर दिया, प्लस यहां पर आईलेट लगा देंगे। फर्स्ट किसको मानेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिकल को, इसको फर्स्ट मानेंगे, तो क्या फॉर्मूला आएगा, first function tan x by two, tan x by two into integral of second function minus, इसको हटा दीजिए आईलेट को, ये अब जाए अपने घर में लेटे जा करके, d by d x of first function tan x by two into integral of second function, जो भी ये रिजल्ट आएगा इसका होल integration करना पड़ेगा ना, ये रूल आप जानते हैं, ठीक है। तो ये आएगा integral of e to power x into sec square x by two d x plus e to power x का integral e to power x, तो e to power x into tan x by two minus ये whole integral. Tan x by two का डिफ्रेंसिएशन का रूल क्या होता है, देखिए टेन एक्स का डिफ्रेंसिएशन सेक स्क्वायर एक्स होता है। अब यहाँ एक्स बाई टू है तो एक्स बाई टू को मन में एक्स मानते हैं, तो इसका हो जाएगा sec square x by two, और जब एक्स बाई टू का करेंगे तो वन बाई टू आएगा, into e to power x का ई टू पावर एक्स होता है, प्लस कांस्टेंट, ये भाई साहब एक जैसे हैं कैंसिल हो जाएंगे, तो आ गया e to power x into tan x by two plus c, where c is the constant of integration, ठीक है। तो this is the solution of this question. Okay, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, नोट डाउन दिस।
देखिए नाइनटीन क्वेश्चन कहता है कि e to power x in bracket one upon x minus one upon x square. अब ये तो ऑलरेडी दो टर्म अलग अलग हैं, इनको पहले तो अलग अलग कर लेते हैं। मतलब ई टू पावर एक्स को इनको इनके साथ लिख दो, e to power x upon x अलग कर दो d x minus e to power x upon x square अलग कर दो डी एक्स। अब हमने कहा इन दोनों में से आईलेट किसी एक में लगा दो, शर्त यह है कि उसका जो हम इसको उसको जब इंटीग्रेट करेंगे तो सेकंड वाला अपने आप कैंसिल हो जाएगा। अब आईलेट किस में लगेगा, तो आईलेट बार बार लिखना पड़ रहा है, लिखना ही पड़ेगा। ये आपका एक्सपोनेंशियल है, ये आपका एल्जेब्रिक है। एल्जेब्रिक को फर्स्ट मानेंगे, ये ध्यान रखिए अपान में एक्स लिखा हुआ है तो एक्चुअली ये एक्स इनवर्स लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पर एक्स इनवर्स लिखा है, यहाँ एक्स पावर माइनस टू लिखा है, है ना, और एल्जेब्रिक को फर्स्ट मानना है, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये आएगा, या इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये आएगा। तो जब एक्स इनवर्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो minus x to power minus two आएगा, ये चीज़ आ जाएगी, है ना। लेकिन इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो minus two x power minus three आएगी, ये नहीं आएगा। तो इसमें इस वाले को हम नहीं मान सकते, इसमें आईलेट अप्लाई नहीं कर सकते, तो हमें आईलेट इसमें अप्लाई करना पड़ेगा। हाँ, एक काम कर सकते हैं, उल्टा करके इसको डिफ्रेंशिएट कर दें, इसमें आईलेट ना लगा दें, जिसको फर्स्ट मानना उसको सेकंड मानो, जिसको सेकंड माना उसको फर्स्ट मानो, आ जाएगा। लेकिन अब अगर जहाँ तक पॉसिबल हो रूल ही लगाओ, तो इसमें आईलेट आप लगाइए, ठीक, उसको नहीं छेड़ेंगे आप, ठीक है। लगाते हैं आईलेट, ये रूल होता है, जहाँ पर दो जगह आईलेट लग रहा हो उसमें 99% आपको एक में आईलेट लगाओगे, सेकंड अपने आप मिल जाएगा, ठीक है। <clears throat> देखो ये क्या होगा, सॉरी क्या लगा रहा हूँ, फर्स्ट फंक्शन बोले तो one by x into integral of second function minus differentiation of one by x बोले तो x inverse into integral of second function, जो भी ये रिजल्ट आएगा उसका होल integration करेंगे। और ये भाई साहब अलग लिखे रहेंगे, इनसे कहेंगे आप इंतज़ार करिए, आपको भाई पूड़ी मिलेंगी, नहीं मिलेंगी तो फिर इनको भी आईलेट लगाना पड़ेगा, जब तक आराम मिल सकती है इनको देते रहिए। तो ये one by x e to power x का integral e to power x minus integral, इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, minus x power minus two, e to power x का integral e to power x d x minus इस ये लिखा रहने दो, e to power x upon x square d x. हम प्लस सी यहीं भी कर सकते हैं, लास्ट में कर सकते हैं, कोई प्लस सी का कोई इतना वो नहीं है। हाँ, आंसर में प्लस सी होना चाहिए, ये ज़रूरी है। तो इसको खोलेंगे क्या आएगा, e to power x upon x minus, ये माइनस आके प्लस हो जाएगा, इसको अपान कर सकते हो तो आएगा e to power x upon x square d x minus integral e to power x upon x square d x plus constant, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो this will be your answer e to power x upon x plus c. C को लिखने के बाद लिखना जरूरी है कि c is the constant of integration, ये जरूरी आपको है, ठीक है, ये हिदायत है कि उसमें सी के बारे में जानकारी आपको लिखनी पड़ेगी, ठीक है। अच्छा, तो this is the question number 19।
क्वेश्चन ट्वेंटी क्या बोलता है, integral of x minus three upon x minus one whole cube. इसको बेचारे को मत टच करिए, वो कहेगा पहले अपनी लेथन साफ कर लो, जब साफ हो जाए तो हमारी बात करना, ठीक है। <clears throat> अगर सेम चीज़ नीचे हो जाए ऊपर हो जाए तो कैंसिल हो जाएगा। तो हमने कहा एक तो पार्शियल फ्रैक्शन होता है, रूल लगा सकते हैं आप, लेकिन अगर जब तक आइडिया से लगे काम चल जाएगा। देखिए नीचे है x माइनस वन, तो ऊपर भी इसको x माइनस वन लिखा जा सकता है, यस। हम क्या करेंगे, इसको लिखेंगे x माइनस वन और इस माइनस थ्री को जो माइनस टू को अलग कर दिया और इसको अलग अलग कर देंगे x माइनस वन, शायद होल क्यूब है क्या, जी हाँ ये क्यूब है, क्यूब कर दो कोई दिक्कत नहीं, क्यूब, और यहाँ अलग कर दो कोई दिक्कत, इसको अलग अलग कर दिया। और ई टू पावर एक्स को भी हम छेड़ेंगे नहीं, क्योंकि अभी फिलहाल तो हम इसी की हाल जो हालचाल सही कर रहे हैं। अब ये वन पावर है और ये थ्री पावर है, तो एक पावर तो कैंसिल हो जाएगी, तो ये आएगा one upon x minus one का होल स्क्वायर, ये साहब को साथ ले आओ, e to power x minus two e to power x upon x minus one का होल क्यूब डी एक्स। अब इसको पहले तो अलग अलग इंटीग्रेट कर दिया जाए, तो ये आएगा e to power x upon x minus one का होल स्क्वायर डी एक्स अलग हो जाएगा, minus two e to power x upon x minus one का होल क्यूब अलग हो जाएगा। फिर आई लेट, लेट जाइए आराम से। ये एक्सपोनेंशियल है, ये एल्जेब्रिक है। देखो यहाँ पर एल्जेब्रिक जब ऊपर ले जाओगे ना तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x माइनस वन की पावर माइनस टू, और ये ऊपर जाएगा तो x minus one to power minus three. चूँकि एल्जेब्रिक को डिफ्रेंशिएट करना है तो देखना ही है इन भाई साहब का डिफ्रेंशिएशन ये है या इन भाई साहब का ये है। देखो माइनस टू जब डिफ्रेंशिएट में आता है तो माइनस थ्री दे देता है, यानी इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, यानी इसको आईलेट मानेंगे, इसको फिलहाल छेड़ेंगे नहीं, ठीक है। तो इसमें आईलेट लगाइए और इसको देखिए वैल्यू क्या आती है। जब इसमें आईलेट लगाएंगे तो क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन क्या लिखेंगे, one upon x minus one का whole square into integral of second function minus d by d x of x minus one का inverse two into integral of second function. ये तो इस पूरे का इंटीग्रल हो गया, होल integration. कहाँ जा रहा है ये भाई, कैमरे के जद में है, जद में है, थोड़ा सा जद में ले आओ, ठीक है, ये ले आओ, ठीक। और ये वाला अलग कर दो, minus integral two e to power x upon x minus one का होल क्यूब डी एक्स। अब देखिए ध्यान से, इज इक्वल टू, थोड़ा छोटा लिखेंगे, ई टू पावर एक्स का इंटीग्रल ई टू पावर एक्स होता है, तो ये तो आपका e to power x upon x minus one का होल स्क्वायर होगा माइनस, इसको जरा देखिए ध्यान से, इंटीग्रल तब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे ना तो क्या आएगा, minus two into x minus one to power minus three into e to power x का इंटीग्रल ई टू पावर एक्स, ये तो इधर हो गया है ना, और ये ऐसे लिखा रहेगा integral two e to power x upon x minus one का whole cube d x, plus c कर देंगे अभी हम। अब इसको थोड़ा अमेंड करते हैं, थोड़ा कैलकुलेट कर लेते हैं, तो आएगा e to power x upon x minus one का whole cube minus whole square minus, देखो ये माइनस बाहर आएगा तो ये प्लस हो जाएगा है ना, ये क्या बचेगा इंटीग्रल के अंदर टू, ये माइनस थ्री नीचे ले आओ तो आएगा two e to power x upon x minus one का होल क्यूब डी एक्स, और ये माइनस का लिखा two e to power x upon x minus one का whole cube d x plus c. ये भाई साहब गए अपने घर, तो आया गया e to power x upon x minus one का whole square plus c, where c is a constant of integration, समाकलन नियतांक हिंदी में लिख सकते हैं, ठीक है। तो दिस इज क्वेश्चन नंबर, थोड़ा राइटिंग गंदी है फिर भी वो साफ साफ दिख रहा होगा उधर, तो this is question number 20। Okay, देखिए ये क्वेश्चन है integral of e to power two x into sine x. अब बोले यहाँ पर दो आईलेट तो है, एक ही आईलेट है, काम चल जाएगा। फिलहाल आईलेट अगर इसको लगाइए फिर जो होता देखा जाएगा। आईलेट में एक्सपोनेंशियल का इंटीग्रल होगा और साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होगा। आईलेट लिख लो, आईलेट ये बताया ना, आईलेट ये एक्सपोनेंशियल है, ये ट्रिग्नोमेट्रिकल है, और ट्रिग्नोमेट्रिकल को फर्स्ट मानते हैं, ठीक है। तो आईलेट लगा दो इसमें, देखो फर्स्ट फंक्शन क्या होगा, ट्रिग्नोमेट्रिकल फर्स्ट होगा, तो हो गया साइन एक्स फर्स्ट फंक्शन हो गया sine x into integral of second function minus differentiation of sine x into integral of second function, जो भी रिजल्ट आएगा इसका होल integration आप <clears throat> कर देंगे, ठीक है। अब जरा थोड़ा सा इंटीग्रल के बारे में बात कर लेते हैं। देखो जैसे ई टू पावर एक्स का इंटीग्रल जो है वो ई टू पावर एक्स होता है, लेकिन इंटीग्रल कहता है अगर एक्स के ए एक्स आ जाएगा तो यही इंटीग्रल रहेगा, लेकिन ए अपान में आ जाएगा। इंटीग्रल में अपान में आता है और डिफ्रेंशिएशन में मल्टीप्लाई में आता है। तो यानी e to power two x का जो इंटीग्रल होगा ना वो e to power two x ही होगा, लेकिन टू कहाँ पर आ जाएगा, अपान में आ जाएगा। अब कैसे आएगा ये हम नहीं बताने जा रहे हैं, ठीक है। ये इंटीग्रल का जो इंट्रोडक्-, इंट्रोडक्शन का वीडियो है उसमें हमने बता दिया है, उसको आप देख लीजिएगा, है ना। <clears throat> देख ही लिया होगा जब आप एक्सरसाइज 7.6 पहुंचे हैं तो first exercise, second exercise, third, fourth तो पढ़ ही ली होगी ना। अब देखिए ध्यान से, माइनस इसका डिफ्रेंसिएशन, इसका होल इंटीग्रल भी करना है, इसका डिफ्रेंसिएशन साइन एक्स का कॉस एक्स आएगा और इसका integral e to power two x upon two हो जाएगा डी एक्स। अभी फिर गड़बड़ हो गया, अभी आंसर तो आया नहीं, क्योंकि जब तक इंटीग्रल का साइन हटेगा नहीं तब तक इंटीग्रल कंप्लीट होगा नहीं। तो यहाँ फिर प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, इस वन बाई टू को बाहर निकाल दो <clears throat> तो ये आएगा one e to power two x into sine x by two minus one by two बाहर कर दो और ये ब्रैकेट बंद कर दो और उसमें फिर प्रोडक्ट रूल लगाओ, क्या आएगा मुझको नहीं मालूम, आप लगाते जाओ अपने आप जो आना होगा आ जाएगा। तो देखो क्या होगा, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो फर्स्ट फंक्शन क्या आएगा, cos x into integral of second function minus d by d x of first function into integral of second function. Writing गंदी है, इसको मैनेज कर लीजिएगा, अब इसमें अब इसको अच्छा इस एज में नहीं कर सकते, <clears throat> समझाने की कोशिश कर रहा हूँ पूरा मैं। तो ये आज <clears throat> ये हो जाएगा e to power two x into sine x by two minus one by two बाहर कर दीजिए, इसको बाद में देखेंगे। देखिए कॉस एक्स हो गया, e to power two x का integral e to power two x by two अभी हम बता चुके हैं ये होता है, माइनस इंटीग्रल, ये वाला इंटीग्रल बाहर जो लगा हुआ है, कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, minus sine x, minus sine x और इसका integral e to power two x by two d x. अब करेंगे क्या हम, अब हम ब्रैकेट खोलने जा रहे हैं, ठीक है, इस माइनस को अंदर ले जाएंगे, ये माइनस भी बाहर आएगा, फिर जो भी होगा देखा जाएगा। इसको ब्रैकेट खोलो तो ये आ जाएगा e to power two x into sine x by two minus, ये अंदर जाएगा, देखिए टू टू जार फोर हो जाएगा, तो आ जाएगा e to power two x into cos x by four हो जाएगा माइनस, देखो ये माइनस अंदर गया, इस माइनस ने इस माइनस से मल्टीप्लाई किया प्लस बनाया, ये माइनस बाहर आएगा, बोले काहे को प्लस बनाया, मैं यहाँ बैठा हूँ, वो उसको फिर माइनस कर देगा, माइनस ये वन बाई टू ये जा रहा है और वन बाई टू यहाँ लिखा हुआ है, तो वन बाई फोर बाहर लिख दो और ये आएगा integral of e to power two x into sine x d x. ठीक, अब आपके यहाँ ले लो, अभी फिर आंसर नहीं आया, फिर प्रोडक्ट लगा, ना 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 ना, सुनिए ध्यान से, अगर आप क्वेश्चन मन से लगा रहे हैं तो इसको आप पहचानते होंगे, ये भाई साहब फिर यही आ गए है ना, तो आप कहेंगे फिर तो दोबारा आप इंटीग्रल रूल लगाएंगे, नहीं, मल्टीप्लाई रूल नहीं लगाएंगे। इसका नाम आपने क्या दिया है, आई, इसलिए इसको भी आप आई लिख दीजिए। इसीलिए हम जब भी इंटीग्रल करते हैं तो हम आई मान के ही लगाते हैं, एक हैबिट भी पड़ा होता है, तो इसको आई मान लीजिए। तो ये क्या आई, बात समझ में आई, इसको माने आई, हैं, आई गई होगी, तो इधर तो आई मान के चल ही रहे थे ना आप, तो क्या होगा, आई इज इक्वल टू, इधर क्या आएगा, e to power two x into sine x by two minus e to power two x into cos x by four minus one by four I. इस आई को इधर ले आओ, क्योंकि हमको इंटीग्रल निकालना है और उसका नाम दिया था आई, यानी I have to find the value of I. When this I will come to this side it will become I plus I by four is equal to, देखो एक, एक काम यहाँ कर सकते हो, फोर एलसीएम ले लो है और यहाँ से e to power two x common ले लो, तो यहाँ आ जाएगा two sine x minus cos x, क्योंकि थोड़ा बहुत कैलकुलेशन तो करना ही पड़ता है। अच्छा प्लस सी आप लिख सकते हैं, कांस्टेंट प्लस कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लिया जाए, <clears throat> बस आंसर आ गया। देखो इंटीग्रल थोड़ा सा टेक्निकल इसलिए होता है, इंटीग्रल कहता है हमें इंटीग्रेबल करिए तब इंटीग्रल हुआ है ना। देखो ध्यान से, इसको एलसीएम लो कितना आएगा, ये आएगा five I by four is equal to, ये e to power two x आएगा, ये आ जाएगा two sine x minus cos x by four plus c. ये फोर फोर कैंसिल हो गया और इस फाइव को अपान में ले आओ, तो अगले स्टेप क्या करोगे, इस फाइव को हटा देना, इसके अपान में ले आना। यहाँ मत लेके आइएगा क्योंकि कांस्टेंट के अपान में अगर फाइव लेके भी आओगे तो again you get a new constant. तो कांस्टेंट अपान कांस्टेंट बोले तो कांस्टेंट। अगले स्टेप करिएगा आप ना कैंसिल कर देना, तो this is your answer. Okay, देखिए ये क्वेश्चन 22 क्या बोलता है, integral of sine inverse two x upon one plus x square d x. जरा समझने की कोशिश करिएगा। पहली बात तो इनवर्स का इंटीग्रल नहीं होता, काम ही खत्म, इसका इंटीग्रल नहीं होता। दूसरी बात, इनवर्स के अंदर इतना खतरनाक चीज लिखी हुई है कि अगर कहीं पर इसका डिफ्रेंसिएशन, चूंकि इनवर्स जिस फंक्शन का इंटीग्रल नहीं होता वहां बताया गया था कि जैसे एक फंक्शन लिखा है टेन इनवर्स एक्स और इसका इंटीग्रल नहीं होता, तो इंटू वन मान के इसको इंटीग्रेट कर दो, ये एल्जेब्रिक होगा तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे, चलेगा। लेकिन अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट भी करता हूँ तो ये इतनी भयंकर जो इनवर्स के अंदर वैल्यू दी हुई है ये खतरनाक है। तो इनवर्स को हटाने का रूल ये होता है, अगर साइन इनवर्स है तो अंदर कुछ ऐसा ले आओ कि ये साइन थीटा आ जाए, क्योंकि हम जानते हैं साइन इनवर्स साइन थीटा अगर आएगा तो साइन साइन हट जाएगा, ये हो जाएगा थीटा केवल। ये थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या एज्यूम करें, तो सिंपल सी बात है, कोई ट्रिग्नोमेट्रिकल रूल एज्यूम करेंगे तो उसके लिए ट्रिग्नोमेट्रिकल फार्मूला याद होना चाहिए। ये हमको दूर से दिख रहा है कि two tan theta upon one plus tan square theta sine two theta का फॉर्मूला होता है, यानी कुल मिलाकर के हम यहाँ पर x को टेन थीटा मान लेंगे, काम चल जाएगा। मान लीजिए let x is equal to tan theta, लेकिन मजबूरी यह है कि जब हम x को टेन थीटा मान लेंगे और ये फंक्शन पूरा थीटा में कन्वर्ट हो जाएगा तो भैया dx को भी तो हटाना पड़ेगा, क्योंकि थीटा के फंक्शन को तो थीटा के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो यहाँ से dx भी निकाल लो, तो dx क्या निकलेगा, sec square theta d theta रख दो यहाँ पर। सो आई की वैल्यू क्या आएगी, I is equal to integral साइन इनवर्स ये क्या लिखा हुआ है, ये हो जाएगा sine two theta into d x को क्या मानेंगे, sec square theta d theta, और साइन इनवर्स साइन साइन हट जाएगा तो ये आ गया आपका two theta into sec square theta d theta. अब ये एज अ प्रोडक्ट रूल निकल आएगा, ये अलजेब्रिक, ये two x sec square x तरह लिखा हुआ है, ये अलजेब्रिक हो गया और ये ट्रिग्नोमेट्रिकल हो गया। तो अगर अलजेब्रिक और ट्रिग्नोमेट्रिकल एक साथ होता है तो आई लेट के हिसाब से ट्रिग्नोमेट्रिकल और अलजेब्रिक, तो अलजेब्रिक को फर्स्ट मानते हैं, तो मान लीजिए first function two theta into integral of second function sec square theta d theta minus d by d theta of two theta into integral of sec square theta d theta, और जो भी रिजल्ट आएगा उसको दोबारा थीटा, ध्यान रखिए थीटा के रिस्पेक्ट में हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, कांस्टेंट आप यहीं प्लस कर दो या अगले स्टेप में प्लस कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये टू थीटा हो गया, सेक स्क्वायर थीटा का इंटीग्रल याद होना चाहिए, नहीं याद है याद कर लीजिए, लेकिन अगर दिमाग लगाना है तो ऐसा फंक्शन ढूंढ के लाओ जिसको डिफ्रेंशिएट करने पर सेक स्क्वायर आता हो। तो हम जानते हैं टेन थीटा को डिफ्रेंशिएट करने पर सेक स्क्वायर आता है, तो इसका मतलब सेक स्क्वायर का इंटीग्रल क्या हो जाएगा, टेन थीटा। तो ये हो गया tan theta minus integral two theta का differentiation two, sec square theta का टेन थीटा डी थीटा और प्लस सी जोड़ ही दो, ठीक रहेगा। ठीक है, अभी इसका इंटीग्रल होना है। अब देखिए इसको इंटीग्रेट कैसे करेंगे, ये नोट कर लिया होगा आपने। पहले आप अपने आप क्वेश्चन लगाया करिए, जब नहीं आएगा तब आप कोई वीडियो देखिए, कोई वीडियो देखिए जो भी आप देख रहे हो। अब देखिए तो ये तो आई चल ही रहा था हमारा ना, तो आप लिखेंगे two theta into tan theta minus two. देखो टेन थीटा के दो इंटीग्रल होते हैं, या तो आप माइनस लॉग कॉस थीटा कर दीजिए या लॉग सेक थीटा कर दीजिए। क्योंकि आपने यहाँ पर क्या टेन को टी माना है ना, तो आप इसको लॉग सेक थीटा कर दो, log sec theta plus c. अब चूंकि हमारा जो एजम्पशन था वो अपना पर्पस सॉल्व करने के लिए हो गया है, अब मेरा पर्पस सॉल्व हो गया है, मतलब निकल गया है, तो ये ना मतलब निकल गया तो पहचानते नहीं है। तो अब यहाँ पर हम इसको हटा देंगे। कैसे हटाएंगे, देखिए हमने किसको टी माना था, टेन थीटा एक्स को माना था ना टेन थीटा, तो जहाँ टेन थीटा है वहाँ क्या मानोगे, एक्स लिख दोगे, और जहाँ अकेला थीटा है वहाँ क्या लिखोगे, टेन इनवर्स एक्स लिखोगे। शुरू हो जाओ। तो देखिए टू टेन थीटा को आपने एक्स माना, अकेले थीटा को क्या माना आपने, tan inverse x minus two log, अब सेक थीटा को टेन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो दो तरीके हैं, या तो आइडेंटिटी लगा दीजिए और या आप टेन थीटा क्या होता है, एक छोटा सा बनाओ ट्रायंगल, टेन थीटा होता है लंब बटे आधार, base upon sorry perpendicular upon base, तो उससे निकालो hypotenuse root one plus x square, और सेक थीटा होता है कर्ण बटे आधार, हाइपोटेन्यूज अपान बेस, तो इसको लिख सकते हैं under root one plus x square. अच्छा मॉड होता है लॉग में, आप जानते हैं, मॉड लगा दीजिएगा प्लस सी। देखो इस रूट का मतलब पावर हाफ होती है, और पावर हाफ पहले आ जाएगी तो आएगा two x tan inverse x minus two, power half पहले आ गई तो log mod one plus x square plus c, ये टू टू कट गया तो ये आपका आंसर आएगा two x tan inverse x minus log mod one plus x square plus c. तो this is the integral of this, ठीक है, इसको देख लीजिएगा। ओके, क्वेश्चन 23 कहता है integral of x square e to power x cube d x. देखिए जरा रूल क्या होता है। रूल कहता है भाई प्रोडक्ट रूल लगा दूं, लेकिन प्रोडक्ट रूल जब लगाएंगे ना तो जब हम पहुंचेंगे ई टू पावर के पास और इसका जब इंटीग्रेट करेंगे तो ये दिक्कत करेगा ये पावर। तो नियम ये है x की जगह अगर कोई और चीज़ दी हो तो उसको t एज्यूम कर लो, शर्त यह है उसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। तो x क्यूब का डिफ्रेंसिएशन थ्री एक्स स्क्वायर होता है, यहाँ प्रेजेंट है, थ्री से कोई फर्क नहीं पड़ता, थ्री कांस्टेंट है, वो मैनेज हो जाता है। तो मैं क्या करूँगा, x क्यूब को t मानता हूँ। क्यों मानता हूँ? क्योंकि एक तो ई टू पावर एक्स का डिफ्रेंसिएशन भी होता है, इंटीग्रल भी होता है। x की जगह कुछ एक्स्ट्रा चीज़ दी होगी उसको t मानते हैं। इसको डिफ्रेंशिएट करो क्या आएगा, three x square d x बराबर डी टी। तो जहाँ डी एक्स है वहाँ क्या लिखेंगे, d t upon three x square रख दो यहाँ पर। So I is equal to क्या हो जाएगा, आपने इसको कुछ माना नहीं, इसको मत छेड़िए, ई टू पावर टी माना इसको, डी एक्स को क्या लिखेंगे, d t upon three x square, x square cancel हो गया, वन अपान थ्री बाहर, ई टू पावर टी का ई टू पावर टी के रेस्पेक्ट में ई टू पावर टी होता है, टी का मान रख दो e to power x cube plus c, constant होता है कांस्टेंट integration, ठीक है। तो this is question number 23। Twenty fourth कह रहा है कि भाई e to power x sec x one plus tan x d x को इंटीग्रेट करिए। मुझे नहीं मालूम मेथड, पहले तो ब्रैकेट हम खोलते हैं, खोल दीजिए, इसको अलग अलग इंटीग्रेट कर दो, e to power x sec x d x अलग कर दो, plus e to power x into sec x into tan x d x अलग कर दो। अब दोनों में प्रोडक्ट रूल लग रहा है, आईलेट, हमने कहा था आईलेट दोनों में से एक में लगा तो पहले दिमाग लगाते हैं। देखो अगर आईलेट करते हैं तो ये एक्सपोनेंशियल है, ये ट्रिग्नोमेट्रिकल है, ट्रिग्नोमेट्रिकल को फर्स्ट मानेंगे, तो सेक एक्स को फर्स्ट मानने से इसका differentiation sec x tan x आता है, या सेक एक्स टेन एक्स को फर्स्ट मानने से सेक एक्स आता है। तो हम जानते हैं सेक एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो sec x into tan x होता है, तो इसका मतलब ये आईलेट के रूल को फॉलो कर रहा है। तो वी अप्लाई आईलेट हियर, क्या होगा, first function sec x into integral of second function minus d by d x of first function into integral of second function to the whole integration और इस भाई साहब को कह दीजिए आप बैठे रहो, आपके लिए पूड़ी हम सेंक के ला रहे हैं, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए इसको खोलिए, sec x e to power x का integral e to power x minus sec x का differentiation sec x into tan x, e to power x का integral e to power x plus ये लिख दो e to power x into sec x into tan x d x plus c लगा दो, और ये भाई साहब कैंसिल हो गए अपने आप, तो ये आ गया e to power x into sec x plus c. Constant of integration c होता है। तो this is the twenty fourth, twenty fourth question of this exercise. और इस प्रकार से पूरी एक्सरसाइज खत्म हो गई। हमने इन, इस एक्सरसाइज के तीन वीडियोस बनाए हैं, क्योंकि एक साथ बिल्कुल दो दो घंटे डेढ़ डेढ़ घंटे का वीडियो बनाने में तो थोड़ा देखने वाले को बोरियत हो जाती है, वैसे होनी नहीं चाहिए, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट बोर नहीं होता है। तो इसको नोट कर लीजिएगा। Next exercise in the next video. और एक खास बात, जो कि आर डी शर्मा अलग-अलग एक उसमें पब्लिश, पब्लिकेशन में क्वेश्चन चेंज कर देती है, इस बार जो नई आर डी शर्मा आई है वो नए कलेवर में आई है, तो मैं उसके भी वीडियो अपलोड करने जा रहा हूँ। और आर डी शर्मा पहले तो एलेवेंथ बनाएंगे, बहुत सारे वीडियो चूँकि बन जाते हैं एक साथ, तो चार पाँच सौ वीडियो बन नहीं सकते, ठीक है, लेकिन उसके भी सोल्यूशन आपको मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको लगे कि मेरा चैनल आपके किसी काम का है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और ना लगे तो आगे बढ़ जाइएगा। नमस्कार, गुड नाइट।